ये महमान हम सब के हैं हमें तोड़ी तकलीफ होगी थोड़ी असुविदा होगी देश की सांख पर रती भर्वी आंच ना आए ये हमारे दिल्ली को करके दिखाना है घर में भी अगर पांच साथ महमान आ जाए तो घर के लोग मुख्य सोफा पर नहीं बैठते हैं G20 की मेजबानी पुरा देश मेजबान है लेकिन जादा से जादा जिम्मेवारी मेरे दिल्ली के भाईयो बहनों की है मेरे दिल्ली के नागरिकों की है और इसलिए देश की सांख पर रती भर्वी आँच ना आए ये हमारे दिल्ली को करके दिखाना है देश की आन बान शान का जंडा उचा करने का सवबाग्या मेरे दिल्ली के भाईयो बहनों के पास है और इतनी बड़ी मात्रा में विश्व से महमान आते है तो अस्विदा तो होती ही होती है अपने घर में भी अगर पांस साथ महमान आ जाए तो घर के लोग मुख्य सोफा पर नहीं बैठते हैं अगल वाली छोटी सी चैर पर बैठ जाते हैं क्योंकि महमान को जगा देते हैं हमारे हाँ भी अतिति देवो भवा के हमारे समस्कार है हमारी तरफ से जितना ज़्यादा मान सम्मान स्वागत हम दुनिया को देंगे वो सम्मान अपना बढ़ाने वाले हैं हमारा गवरो बढ़ाने वाले हैं हमारी सांख बढ़ाने वाले है और इसलिए सितंबर में पांच तारिक से लेकर के पंदरा तारिक तक बहुत सारी गतिवीदिया यहां रहेगी मैं दिल्ली वालिशों से आने वाले दिनों में जो असुविदा होने वाली है उसकी शमायातना आज ही कर लेता हूँ और मैं उनसे आगरे करता हूँ यह महमान हम सब के हैं हमें थोड़ी तकलीव होगी थोड़ी असुविदा होगी ट्राफिक के सारी विवस्ताय बदल जाएगी बहुत जगा पे हमें जाने से रोका जाएगा लेकिन कुछ चीजे आवश पुषक होती है और हम तो जानते हैं परिवार में अगर शादी भी होती है न तो घर के हर लोग कहते हैं अगर नाखुन काटते थे मैं थोड़ा था अगर खुन निकल गया हो तो भी लोग आरे भाई समालो घर में अवसर है कुछ चोट नहीं लगनी चाहिए कुछ बुरा नहीं होना चाहिए तो यह अपना बड़ा अवसर है एक परिवार के नाते यह सारे महमान हमारे हैं हमें हम सब के प्रयासों से यह हमारा जी ट्वेंटी समीर्स शांदार हो रंग बिरंगा हो हमारा पूरा दिल्ली रंग राज से भरा हुआ हो